गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं सभी? आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। साउंड ठीक है? अखिलेश, उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर से आशीर्वाद बेटा। सचिन, गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो सारे के सारे? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बिल्कुल स्वस्थ हूँ। आप बताइए, आप सभी कैसे हैं? साउंड ठीक है? ऑडियो वीडियो परफेक्ट है? क्या आप सभी को ठीक दिखाई दे रहा है, ठीक सुनाई दे रहा है? कैसे हो भाई सारे के सारे? एकदम बढ़िया। Good morning, good morning, good morning, Vande Mataram, Vande Mataram, नमस्कार, नमस्कार, जय हिंद, गुड मॉर्निंग। तो कल मैंने आपको सिलोजिज्म, विश्व मोहन, आशीष, नमस्कार बेटा, जय हिंद। कल की जो क्लास हमने आपको कराई थी, लोकेश, दिवाकर, अभिषेक, राखी, शशि, विश्व मोहन, मेरतिया, निकिता, हमने आपको सिलोजिज्म स्टार्ट कराया था। वो सिलोजिज्म मैं पहले वेन डायग्राम से कराता था, उससे कराता था 150। इस बार मैंने वेन डायग्राम से करा दिया। सबका नाम बेटा कैसे ले? हर्ष, संदीप, रंजीत, सविता, आशीष, मोहित, सभी को बेटा बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। तो जब भी मैं वो सवाल कराता था तो वो 150 मेथड था, उसमें कुछ चीज़ों को रटना पड़ता था, है ना। यहां रटने की जरूरत नहीं है। यहां दो चार बातें बताई मैंने आपको। मैंने ये बताया कि ऑल के केस में आंसर कैसे देना और सम के केस में। सम का मतलब होता है कुछ कुछ में देखते हैं कि कुछ एरिया कॉमन है या नहीं है, या तो थोड़ा सा एरिया कॉमन दिख जाएगा या पूरा का पूरा एरिया कॉमन दिख जाएगा। ऑल वाले में कैसे देखते हैं कि पहले वाले का पूरा सर्कल दूसरे में मौजूद है या नहीं, ऑल वाले में। आज मैंने कहा था नन वाला देखना बताऊंगा और सम नॉट वाला देखना बताएंगे। समझ में आ गया था बेटा कल अच्छे से? देखो बेटा, एक नई क्लास है, एक नया सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, REASONING जीवन में आपने पहली बार पढ़ा है, SYLLOGISM पहले कभी किसी ने नहीं पढ़ाया। मान लीजिए आप मैथ्स पढ़ रहे हो तो नंबर सिस्टम आप पहले पढ़ के आए हैं, परसेंटेज आप पहले पढ़ के आए हैं, रेशियो आप पहले पढ़ के आए हैं। और अगर आप ENGLISH पढ़ रहे हैं तो ENGLISH में नाउन है, प्रोनाउन है, टेंस है, ये सब पहले आप पढ़ के आए हैं। सेम काम जीएस और जीके में है, लेकिन REASONING मेरा जो सब्जेक्ट है वो इकलौता ऐसा सब्जेक्ट है जो पहले आपने कभी नहीं पढ़ा, आप पढ़ रहे हैं उसे जीवन में पहली बार। तो जब कुछ नई चीजें सीखते हैं, देखते हैं, तो नई चीजों में आपको वो फर्क जरूर महसूस होगा। थोड़ा सा मुश्किल लग सकता है, लेकिन हमारे पढ़ाने का तरीका इतना बेसिक है, इतना सटीक है कि उस तरीके में आप शुरुआत में भी बहुत अच्छा कर लेंगे। मैंने एक टफ चैप्टर उठाया शुरुआत में ही, ताकि आपको ये लग जाए कि आने वाले चैप्टर चाहे जितने भी टफ हो, समझाने का तरीका जो है वो इजी रहने वाला है। अखिलेश, सौरभ, बबलू, निकिता, हर्ष, गुड मॉर्निंग बेटा, वंदे मातरम, राम राम, जय हिंद, राधे राधे, जय श्री राम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब अभांसु, चलिए, तो हमने आपको आंसर देने का तरीका बता दिया था। आज बच्चे जो हम करेंगे वो हमने नन वाला, आज ऑल वाला आंसर देना सीख लिया था। अब जैसे यहां पे एक बार और बता देता हूं ऑल वाला कैसे आंसर दिया जाएगा। ऑल वाला ये स्टेटमेंट है, डायग्राम स्टेटमेंट मैंने सेम रखे हैं, मैं डायग्राम बनाता हूं। ऑल ए आर बी, तो ऑल ए आर बी का डायग्राम ये हो गया बच्चे। अगर हम ऑल ए आर बी का बात करें तो मैंने यहां पे ए लिखा और ये हो गया all A R B. All B R C, तो ये हो गया all B R C. All D R E, none C R D, C और डी का कोई संबंध नहीं है। अगर सी और डी का कोई संबंध नहीं है, क्यों? तो सी और डी का नहीं है तो सी के अंदर बी है, तो बी का भी नहीं होगा, ए का भी नहीं होगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ऑल डी आर ई, ये वाला point all D R E, all D R E, ये आ गया all D R E, some E R F, some E R F, minimum काटेंगे, अंदर तक नहीं लेके जाएंगे। ऑल ए आर सी, अब आंसर देने का तरीका देखो बेटा, क्या सारा का सारा ए सी के अंदर है? सारा का सारा ए सी के अंदर है, बिल्कुल सही है। क्या सारा का सारा सी ए के अंदर है? नहीं। ऑल में उल्टा फॉलो नहीं होता, ऑल में उल्टा कभी फॉलो नहीं होता, सम में होता है। ऑल में उल्टा कभी फॉलो नहीं करता, सम में करेगा बेटा। ऑल में जो उल्टा है वो कभी फॉलो नहीं करता है, सम में करेगा। सारा का सारा सी ए के अंदर है, सारा का सारा सी से ए के अंदर। क्या सारा का सारा डी एफ के अंदर है? सारा का सारा डी एफ के अंदर है। अबे हटना, सारा का सारा डी एफ के अंदर है, है ही नहीं बेटा, डी एफ के अंदर नहीं है। क्या सारा का सारा एफ डी के अंदर है? सारा का सारा एफ डी के अंदर बिल्कुल नहीं है। क्या सारा का सारा बी ए के अंदर है? सारा बी ए के अंदर नहीं है, ए बी के अंदर है। सारा बी ए के अंदर नहीं है, ए बी के अंदर है। क्या सारा का सारा सी एफ के अंदर है? क्या सारा का सारा सी एफ के अंदर है? ये बात एकदम गलत है। क्या सारा, ये नन आ गया बेटा, नन। नन को कैसे आंसर करना, ये तो स्टेटमेंट है, तो स्टेटमेंट थी हमारी, तो ये हमारे पास जो थी ये स्टेटमेंट थी, केवल पहला सही था, केवल पहला सही था। समझ में आ गया बेटा कैसे आंसर करना है। आज हम करेंगे नन को कैसे आंसर करना है। नन, नन या नो, हिंदी में कहते हैं कोई नहीं, हिंदी में कहते हैं कोई नहीं।
ठीक है, का उत्तर कैसे देना है, का उत्तर कैसे देना है, बहुत आसान है बेटा। का उत्तर कैसे देना है, जरा इस बात को समझिए। मैंने यहां पे लिखा, मैंने एक स्टेटमेंट दी, मैंने मैंने एक स्टेटमेंट दी, मैंने एक स्टेटमेंट दी none A R B, none A R B. A B की जगह बेटा कुछ भी होगा, table, chair, pen, pencil, furniture, marker, stationery, whatever whatever, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, यहां पे जो चीजें होंगी वो कुछ भी हो सकती हैं। तो मैंने लिखा यहां पे नन ए आर बी, कोई ए बी नहीं है। मैंने क्या लिखा बेटा, कोई ए बी नहीं है, कोई ए बी नहीं है। None A R B, none A R B को हमने कैसे लिख दिया, कोई ए बी नहीं है। अब अगर कोई ए बी नहीं है तो इसका डायग्राम ये बनेगा बेटा, ये ए बनेगा और ये बी बनेगा और इनके बीच में हम कांटा लगा देंगे। कांटा लगाने का मतलब है कि ए और बी के बीच में कोई भी रिलेशन यहां पे नहीं है। तो अगर ये हमारा कथन है तो मेरा कंक्लूजन ये भी तो निकल सकता है बेटा, मेरा कंक्लूजन ये भी तो निकल सकता है कि नन बी आर ए, कोई बी ई नहीं है, नन बी आर ए, कोई बी ए नहीं है, कोई बी ए नहीं है, कोई भी ए जो है वो बी नहीं है, कोई भी बी जो है वो ए नहीं है, तो ये बात सही होगी। जब ए का बी के साथ क्रॉस रिलेशन है तो बी का ए के साथ भी क्रॉस रिलेशन होगा। क्या आप ये बात समझ गए बेटा? जब ए का बी के साथ कांटे वाला रिलेशन है, सर्कल अलग अलग है, ये नहीं देखना कि दोनों सर्कल अलग अलग है, सर्कल अलग अलग तो कहीं भी हो सकते हैं। यहां देखो बेटा, यहां पे ई और डी, एफ और डी का सर्कल अलग अलग है तो इसका मतलब ये नहीं कि क्रॉस रिलेशन होगा। सी और एफ का सर्कल अलग अलग है तो इसका मतलब ये नहीं क्रॉस रिलेशन का। सर्कल अलग अलग की बात नहीं है, क्रॉस रिलेशन मतलब उनके बीच में जो लाइन जुड़ी हो उस पर कांटा लगाओ तो उनके बीच में वो क्रॉस का रिलेशन होना चाहिए। तो हमने यहां पे देखा ए का बी के साथ कोई संबंध नहीं है तो बी का ए के साथ भी कोई संबंध नहीं है। ए का बी के साथ कोई संबंध नहीं है, बी का ए के साथ भी कोई संबंध नहीं है। अब हम यहां पे बात करते हैं, यहां पे हम बात करते हैं तो अब हम यहां पे उठाएंगे तो जैसे मैंने एक स्टेटमेंट दिया, मैंने कथन दिया, मेरे बच्चों बड़े प्यार से स्टेटमेंट मैंने दिया, मैंने स्टेटमेंट दिया ऑल ए आर बी, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, बहुत सटीक तरीके से समझाऊंगा, सभी ए बी हैं, सभी ए बी हैं, बहुत प्यार से समझाएंगे। दूसरा है none B R C, none B R C, कोई बी सी नहीं है, कोई बी सी नहीं है। अब मैंने यहां पे कंक्लूजन लिखा, पहला कंक्लूजन मैंने लिखा नन ए आर सी, दूसरा कंक्लूजन मैंने लिखा none C R A. None वाले को आंसर देना सीखिए बच्चे, कैसे देंगे। तीसरा मैंने लिखा नन सी आर बी। चौथा मैंने लिखा none B R A. None को आंसर देना सीखिए, मजा ही आ जाएगा आपको। अब ये हमारे हैं, हिंदी लिखना की जरूरत है बेटा, फिर भी लिख देता हूं, कोई ए सी नहीं है, नहीं तो उलाना दोगे सर नहीं कराया। कोई ए सी नहीं है, तो हमने दिया यहां पे कोई ए सी नहीं है, कोई सी ए नहीं है, कोई सी ए नहीं है, कोई सी बी नहीं है, कोई सी बी नहीं है, कोई बी ए नहीं है, कोई बी ए नहीं है, कोई बी ए नहीं है। तो जब हम यहां पे बात करते हैं, जब हम यहां पे बात करते हैं तो इसका डायग्राम बना के दिखाता हूं आपको। All A R B, all A R B, all A R B, none B R C. अब बेटा बड़े प्यार से समझिए, बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, ठीक है। अगर बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, अगर बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, अगर बी और सी का क्रॉस रिलेशन है तो ए और सी का भी क्रॉस रिलेशन होगा, ए और सी या सी और ए का भी क्रॉस रिलेशन होगा। क्यों? क्योंकि वो उसके अंदर है, क्योंकि वो उसके अंदर है। ध्यान से समझिएगा बेटा, यदि बी और सी या सी और बी का क्रॉस रिलेशन है, बी और सी या सी और बी का क्रॉस रिलेशन है, क्योंकि कभी क्रॉस रिलेशन होगा, क्योंकि वो बी के अंदर है, क्योंकि सी बी के अंदर है। क्या आपको यह बात समझ में आ गई बेटा? अगर यह बात समझ में आ गई तो यस कमेंट कर दीजिएगा। क्या आपको यह बात समझ में आ गई? अगर यह बात समझ में आ गई तो ये यस कमेंट कर दीजिएगा। मेरे बच्चे ध्यान से सुनो, यहां पे बी और सी का क्रॉस रिलेशन है। जब बी और सी का क्रॉस रिलेशन है तो ए और सी का भी क्रॉस रिलेशन होगा। लेकिन एक बात को समझिए बेटा, लेकिन अगर मैंने लिख दिया ऑल बी आर डी और मैंने डी लिख दिया तो अब डी और सी का नहीं होगा। क्यों? क्योंकि डी तो बाहर है। अब डी और सी का क्रॉस रिलेशन नहीं होगा क्योंकि डी तो बी के दायरे से बाहर चला गया। हां, अगर मैं डी को अंदर रख दूं, अगर मैं डी को अंदर रख दूं, अब सी और बी का भी क्रॉस रिलेशन है, सी और ए का भी क्रॉस रिलेशन है, सी और डी का भी क्रॉस रिलेशन है।
इस बात का ध्यान रखिए। आइए मेरे बच्चे आगे और सवाल कराएंगे तो समझ में आपको आएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, बड़े प्यार से समझेंगे। नन ए आर सी, क्या ए और सी का क्रॉस रिलेशन है? जब बी और सी का क्रॉस रिलेशन है तो बी के अंदर ए है तो ए और सी का भी क्रॉस रिलेशन होगा। तो पहले वाला सही है, ए और सी का क्रॉस होगा, सी और ए का क्रॉस होगा। नन में उल्टा हमेशा सही होता है, नन में उल्टा हमेशा सही होता है, नन में उल्टा हमेशा सही। अगर यह पॉइंट ना, ना भी याद हो तो आपको सीधा सीधा पता है कि जब ए और सी का क्रॉस रिलेशन है, क्योंकि सी और बी का है, बी के अंदर ए है, सी और बी का क्रॉस रिलेशन है, बी के अंदर ए है तो ए और सी का भी होगा। अगर इसके अंदर डी है तो सी और डी का भी होगा, जो अंदर है वो सही है। तो अगर बी और सी या सी और बी का क्रॉस रिलेशन है तो ए और सी या सी और ए का भी क्रॉस रिलेशन होगा, क्योंकि, क्योंकि ए बी के अंदर है, सी बी के अंदर नहीं है बेटा, क्योंकि ए बी के अंदर है, ए बी के अंदर है। इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। यहां पे सी और बी, सी और बी का तो क्रॉस रिलेशन है, बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, सी और बी का क्रॉस रिलेशन है, बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, तो बेटा सी और बी का तो वैसे ही क्रॉस रिलेशन है, सही है। अब बताओ बी और ए का क्रॉस रिलेशन है? नहीं, ए और बी तो आपस में अंदर है, ऑल का रिलेशन है, बी तो अंदर है ए के बेटा, बी अंदर है ए के, तो ये गलत होगा। मुझे बताइए हमारे कितने बच्चों को ये चीज समझ में आ गई? यूट्यूब पे भी सेशन लाइव चल रहा है तो यूट्यूब पे भी देख लेता हूं एक बार। मुझे बताइए बेटा कितने बच्चे हैं हमारे जिनको ईमानदारी से ये बात आपको समझ में आ गई है? तो वेन डायग्राम से हम इसको कर रहे हैं और बहुत इजी तरीके से हम इन सभी के रिजल्ट निकालना सीख लेंगे, चाहे पॉसिबिलिटी हो या कुछ और हो, तुरंत तुरंत हम इसे बता देंगे। जो बेटा लेट जुड़ा है वही कह रहा है कि सर शुरू से बता दो, दोबारा बता दो। लेट नहीं जुड़ना। साढ़े नौ बजे का मतलब साढ़े नौ बजे, साढ़े नौ बजे का मतलब साढ़े नौ बजे क्लास लाइव हो जाएगी। ये मेरा नया बैच है जो कैरियर will pay शुरू हुआ है, अपन का नया बैच है जो कैरियर will pay शुरू हुआ है। बात समझ में आ गई बेटा? एकदम क्लियर है। और बता देंगे बेटा, और क्या दिक्कत है, और बताएंगे आपको अभी, और मजे, और समझो, और समझो। जैसे मैंने लिखा all P R Q, all P R Q, सभी पी क्यू है। और डिटेल से बताएंगे बेटा, क्यों टेंशन ले रहे हैं। दूसरा all Q R S, all Q R R, सभी क्यू आर हैं।
तीसरा ऑल आर आर क्यू, सभी आर क्यू हैं। चौथा नन क्यू एस, कोई क्यू एस नहीं है, कोई क्यू एस नहीं है। कंक्लूजन, ये है हमारे स्टेटमेंट। स्टेटमेंट होता है कथन। अब हम बात करेंगे कंक्लूजन की। कंक्लूजन में पहला कंक्लूजन है हमारा नन आर आर एस, दूसरा none S R R, none S R R, तीसरा नन क्यू आर एस, चौथा नन एस आर क्यू। बिल्कुल विस्तार से बताऊंगा बेटा। पांचवा नन पी आर एस, बिल्कुल विस्तार से बताऊंगा। छठा नन एस आर पी। एक बच्चा ये नहीं कह सकता कि सर नहीं समझ में आया, एक सिंगल बच्चा भी। पहली बार पढ़ रहे हैं तो इतना बढ़िया पढ़ेंगे, इतना बढ़िया तरीके से कि मजा आ जाए। सर CGL प्री क्वालिफाई 178 है 200 में से, तो बेटा मेंस का बैच ज्वाइन करना था, मेंस की तैयारी करनी थी आपको, ठीक है। और बहुत अच्छा स्कोर आपने किया और मेंस में भी आपका सिलेक्शन हो जाए और बहुत अच्छे नंबर से होगा और टॉप रैंक लेके आनी है। तो निशी ने कमेंट किया है कि सर CGL का प्री हमारा क्वालिफाई है। तो all P R Q, all Q R R, all R R S, यहाँ पे थोड़ा सा बेटा गड़बड़ हो गई है, स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, स्टेटमेंट गड़बड़ गड़बड़। All P Q Q R R S, यहाँ पे एस आएगा, सेम रिपीट नहीं कर सकता, सेम रिपीट नहीं करेगा। और all S R T, all S R T change कीजिए बेटा, ऑल एस आर टी, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, ऐसे स्टेटमेंट बनेगी नहीं बेटा जैसे मैंने बताई। तो none R R T, none T R R, none R R T, none T R R, none Q R T, none Q R T, none T R Q, none T R Q, none P R T, none T R P. बहुत भारी मिस्टेक हो गया भैया। अब बनाओ बेटा, none R R T, none T R R, none Q R T, none T R Q, none P R T, none T. आपके लिए क्वेश्चन साथ साथ बनाता हूं बेटा, हर बैच में कुछ क्वेश्चंस नहीं देता हूं मैं आपको, हर बैच में जो मैं क्वेश्चंस देता हूं आपको नए नए देता हूं अपने मन से बना के, ठीक है।
चलिए, हिंदी बनाने की जरूरत है बेटा, कर लेंगे इसकी, हिंदी बनाने की जरूरत तो नहीं है। नन का मतलब कोई नहीं आ जाएगा, कोई आर टी नहीं है, कोई टी आर नहीं है, कोई क्यू टी नहीं है, कोई टी क्यू नहीं है, कोई पी टी नहीं है, कोई टी पी नहीं है। ये इतना सा है। नंबर सातवां भी आपको करा दूं, नन पी आर आर। आठवां भी करा दूं, नन क्यू आर एस। आओ डायग्राम बनाओ और मुझे बताओ कौन सा सही है। ऑल आर करेक्ट, क्या बात है। तुक्के तो नहीं मार रहे यूट्यूब वाले बच्चों, ठीक है। एयरफोर्स का मेडिकल आउट हो गया, उसे सीरियली प्रिपेयर करना चाहता हूँ, क्लास डेली चलेगी क्या? बेटा कैरियल ऐप डाउनलोड कर लो और कैरियल ऐप पे आप CGL की प्रिपरेशन। बेटा सिया पाल लुकिंग लाइक के जी एफ, क्यों बार बार कमेंट कर रहे हैं बच्चे? हम्म? सबको पढ़ने दो। चलो बच्चे डायग्राम बनाते हो, डायग्राम बना के धुआं धुआं करते हैं चीज़ों को, सभी के सभी बनाएंगे। आओ डायग्राम बनाते हैं। पहले मुझे बताओ डायग्राम यही बना या नहीं बना। ऑल पी आर क्यू, तो ये all P R Q diagram मुझे बताइएगा यही बना या नहीं बना। ऑल पी आर क्यू यही बना, all P R Q, all Q R R, all Q R R यही बना, all Q R R, all R R S, all R R S यही बना या नहीं बना। यानी हमारे पास तीन सर्कल कॉन्सेंट्रिक हैं। अगर मैं यहाँ सर्कल तरीके से बनाऊं तो तीन सर्कल कॉन्सेंट्रिक हैं। नंबर एक, ठीक है, नंबर दो, नंबर तीन। तो यहां पे हम लिखेंगे ऑल पी आर क्यू, ये पी है, all P R Q, all Q R R, all R R S, एक सर्कल और बनेगा, all R R S, all R R S, और उसके बाद नन एस आर टी, कोई भी एस टी नहीं है। गजबे हो गया ये तो, कोई भी एस टी नहीं है को जब कोई भी एस टी नहीं है तो आपको ये पता होना चाहिए कि एस और टी के बीच में क्रॉस रिलेशन है। जब टी और एस के बीच में, जब एस और टी या टी और एस में क्रॉस रिलेशन है, क्रॉस रिलेशन है, है तो आर टी में क्रॉस होगा, तो आर टी में क्रॉस होगा। दूसरा आर टी या टी आर, उसको जैसे मर्जी लिख लो, उल्टा हमेशा सही होता है। आर टी टी आर में क्रॉस होगा, उल्टा हमेशा सही होता है। क्यू टी या टी क्यू में क्रॉस होगा, क्यू टी या टी क्यू में क्रॉस होगा, पी टी या टी पी में क्रॉस होगा, क्योंकि वो उसके अंदर है, क्योंकि वो उसके अंदर है। बात समझ में आ गई बेटा, ये सभी को क्लियर है? हाँ या ना में जवाब दो। उसके बाद फटाफट देखते हैं क्या आर और टी में क्रॉस रिलेशन है, फटाफट देखते हैं। बिल्कुल बेटा, जब एस और टी में है तो आर और टी में होगा, क्योंकि आर टी के अंदर है और उल्टा हमेशा सही होता है। आर और टी में क्रॉस है तो टी और आर में क्रॉस होगा। क्या क्यू और टी, टी और क्यू में क्रॉस रिलेशन है? जब टी और एस में है तो एस के अंदर आर है, आर और टी में होगा, आर के अंदर क्यू है, क्यू और टी में होगा, तो क्यू और टी, टी और क्यू में क्रॉस रिलेशन होगा, तो ये भी सही है, ये भी सही है। आ रही है बेटा बात समझ में? समझ में आ गया सभी को? उसके बाद क्या पी और टी, टी और पी में क्रॉस रिलेशन है? जब एस और टी में है, आर और टी में है, क्यू और टी में है, तो पी और टी में भी होगा, क्योंकि ये सबके अंदर है, तो पी और टी, टी और पी में भी क्रॉस रिलेशन होगा, तो यहां पे ये भी सही है और ये भी सही है। क्या पी और आर में क्रॉस रिलेशन? बेटा पी तो आर के अंदर बैठा हुआ तो क्रॉस रिलेशन कहां से है? क्या क्यू और एस में क्रॉस, क्यू तो एस के अंदर बैठा, क्रॉस रिलेशन कहां है? मुझे बताओ ईमानदारी से कितनों का सही आया। इसको लिखते जाएं सर? नहीं बेटा लिखना नहीं है, बाद में नोट्स बनाना है। नोट्स आप बाद में बनाइएगा, आपको नोट्स मिल जाते हैं, आप नोट्स कितनों का सही था ये बता दो एक बार, कमेंट कर दीजिए सारे के सारे। ये जो लॉजिक है ये कितनों का सही है, कितनों का सही था बेटा? क्लियर था, एकदम दिमाग में आ गया। नन को आंसर देना सीख गए, नन को कैसे आंसर देना है, सारे के सारे यहां सीख गए कि नन को कैसे आंसर देना है, एकदम दिमाग में बात सेट हो गई, क्लियर है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है। यूट्यूब पे भी जो बच्चे पढ़ रहे हैं बेटा सबको क्लियर है, कोई समस्या तो नहीं है। सिंपल सा टाइप है। वेन डायग्राम को इतने सिंपल तरीके से बताऊंगा ना कि ऐसे किसी ने बताया नहीं होगा, सिंपल तरीके से। बात समझ में आ गई बेटा? ओके। लेकिन अगर इसी में मैं ऑल वाले देता हूं, देखता हूं ऑल और सम वाले, ऑल और सम वाला तो आप सीख चुके हैं, अगर इसी में मैं ऑल और सम वाला केस देता हूं, ये मैंने कॉपी कर लिया है और ये मैंने दूसरा पेज कॉपी कर लिया, फोटोकॉपी हो जाती है इसी में ताकि वो आपके नोट्स खराब ना हो। पहला कंक्लूजन मैंने दिया बेटा, ऑल वाला देखता हूं कितने सही देंगे। पहले वाला मैंने कंक्लूजन दिया ऑल पी आर क्यू, दूसरा ऑल क्यू आर पी, तीसरा सम पी आर क्यू, चौथा सम क्यू आर पी। ऑल और सम वाले भी रिवाइज करवा लेता हूं, ऑल और सम वाले भी रिवाइज हो जाएंगे बेटा। पांचवा ऑल क्यू आर एस, सम वाले भी रिवाइज हो जाएंगे। छठा all S R Q, all S R Q, सातवां सम क्यू आर एस, आठवां सम S R Q, सम एस आर क्यू।
नंबर नौ, नंबर नौ, नंबर नौ, नंबर नौ में हम बात करते हैं all P R R P R S. इतने कंक्लूजन और भी दे रहा हूं बेटा दुनिया भर के, आपके में तो दो तीन आने, पेपर में देखा दो तीन दो तीन आ रहे हैं, दो तीन आ जाए, चार आ जाए, पांच, इससे ज्यादा नहीं आने। मैं तो आपको पचास पचास कंक्लूजन करवा दूंगा गिनी चुनी स्टेटमेंट से, ठीक है। अभी मिक्स कराएंगे बेटा, एक बार सम नोट वाला क्लियर हो जाए, सम नोट वाला थोड़ा सा मुश्किल है, सम नोट वाला क्लियर हो जाए फिर मिक्स कराऊंगा, फिर सब मिक्स कराएंगे सब नोट, फिर एग्जाम वाले सवाल कराएंगे। ऑल एस आर पी ग्यारहवां, सम पी आर एस और बारहवां सम S R P, सम एस आर पी। ये आप लोगों को जो है वो चीजें दिखाई दे रही हैं। आ गया बच्चे बात समझ में? अब देखता हूं ऑल वाले और सम वाले। मैंने आपको तीन तीन चीजें बता दी। ऑल वालों को कैसे सॉल्व करना है, पहले वाले का पूरा सर्कल, क्या पी का पूरा सर्कल क्यू में है, क्या क्यू का पूरा सर्कल पी में है? ऑल में उल्टा होता ही नहीं, देखते ही काट दिया करो। क्या पी का पूरा सर्कल क्यू में है, ये चेक करना है। सम वाले में कुछ एरिया या पूरा सर्कल कॉमन हो, या तो थोड़ा एरिया कॉमन हो या ज्यादा एरिया कॉमन हो या पूरा एरिया कॉमन हो। एक बार बता दो बेटा, इसमें सही ज्यादा है गलत कम है, गलत कौन कौन से हैं वो बता दो, गलत कौन कौन से वो बता दो, कौन कौन से कंक्लूजन गलत है वो हमें बता दीजिएगा। शाबाश। अब आप सीधी सीधी बात करते हैं इसमें तो सिंपल सी चीजें हैं, बता दूं आपको। चलिए यहां पे है कि क्या P का पूरा सर्कल Q के अंदर है, क्या P का पूरा सर्कल Q के अंदर है? बेटा P का पूरा सर्कल Q के अंदर है और उल्टा कभी फॉलो होता नहीं, तो दूसरा गलत। P का पूरा सर्कल Q में है, Q का पूरा सर्कल P में नहीं है, तो दूसरा गलत हो गया। ठीक है, दूसरा छठा दसवां गलत बता रहे हैं। बात समझ में आ गई? एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। उसके बाद क्या P का पूरा सर्कल Q में है? P का पूरा सर्कल Q में है? अरे तो फिर सेम ही आ गया यार, P और Q, P और Q मैंने सेम लिख दिया। अच्छा सम P R Q, sum sum sum, sorry sum था। क्या P और Q में कुछ कॉमन है? क्या P और Q में कुछ कॉमन है? P और Q में पूरा ही कॉमन है बेटा, ये भी सही है, ये भी सही है। अच्छा एक गोल्डन रूल और बता रहा हूं, अगर याद रख सको तो काम जल्दी हो जाए। अगर ऑल का केस P और Q में सही हो गया, गोल्डन रूल बता रहा हूं बेटा, वेन डायग्राम देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अगर ऑल में पी और क्यू सही हो गया तो सम में पी और क्यू आंख बंद करके सही लगा दो, क्योंकि सारी चीजों में से कुछ चीजें निकलती हैं। अगर सारे पेन मार्कर हैं तो कुछ पेन मार्कर होंगे, सारे स्टूडेंट इंटेलिजेंट हैं कुछ स्टूडेंट इंटेलिजेंट होंगे, सारे स्टूडेंट मेहनती हैं कुछ स्टूडेंट भी मेहनती होंगे और कुछ मेहनती भी स्टूडेंट होंगे। वैसे तो आप अपना डायग्राम से कर सकते हो, अगर याद रख सको तो हमारा समय बचता है। अगर ऑल में पी और क्यू सही हो गया तो पी और क्यू सम में भी सही होगा। सम में सम नॉट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सम की बात कर रहा हूं। उसके बाद बेटा क्यू और एस, जैसे यहां देखो गोल्डन रूल, गजब का रूल है। क्या क्यू का पूरा सर्कल एस में है? जी हां, क्यू का पूरा सर्कल एस के अंदर है, तो यह सही है। ऑल में उल्टा गलत होता है, ऑल में उल्टा गलत होता है। अगर ऑल में क्यू और एस सही मिल गया, अगर ऑल में क्यू और एस सही मिल गया तो सम में क्यू और एस, एस और क्यू सही मिलेंगे। सम में क्यू और एस, एस और क्यू सही मिलेंगे। आगे बेटा बात समझ में, एक एक बच्चे को चीजें क्लियर हो गई है, ठीक है। यूट्यूब के कमेंट्स मैंने सामने लगा रखे, बेटा ऐसे मत बोलना सर यूट्यूब पे ध्यान नहीं दे रहे, ठीक है। तो हम यहां पे उसको पढ़ेंगे। चलिए सीधी सीधी बात है मेरे भाई। तो यहां पे आप ऐसे भी देख सकते हैं कि क्यू और एस, एस और क्यू में कॉमन है। बेटा पूरा का पूरा क्यू एस के अंदर कॉमन है, पूरा का पूरा क्यू एस के अंदर कॉमन हो। क्या मेरा बात समझ में आ गया बेटा आपको? क्या बताना चाह रहा हूं फिर समझो, नहीं समझ में आया। हमें पी का पूरा सर्कल एस में ढूंढना है, पी का पूरा सर्कल एस में, पी का पूरा सर्कल एस में है, जी हां बिल्कुल है, तो यह सही होगा। ऑल में उल्टा गलत होता है। अगर ऑल में पी और एस सही मिल गया तो सम में पी और एस भी सही मिलेगा और एस और पी भी सही मिलेगा, चेक करने की जरूरत नहीं है। क्या ये वाला पॉइंट समझ में आ गया बेटा? शॉर्टकट्स हैं अपने ये, बार बार वेन डायग्राम की तरफ ध्यान नहीं देना पड़ेगा। याद कैसे रखेंगे? क्योंकि सारी चीजों के अंदर कुछ चीजें छुपी हुई होती हैं, सारी चीजों के अंदर कुछ चीजें छुपी हुई होती हैं। तो अगर सारी चीजें सही हैं पी और एस की, तो पी और एस की कुछ चीजें भी सही होंगी, पी और एस की कुछ चीजें भी सही होंगी। अगर सारी चीजें सही हैं पी और क्यू की, तो क्यू और पी, पी और क्यू, उल्टा तो गलत होगा लेकिन सब में सही होगा। ऐसे और समय बचेगा हमारा। लेकिन यह बात अपने आप सीख जाओगे जब आप प्रैक्टिस करोगे, मुझे बताने की जरूरत नहीं थी, ठीक है बेटा। ये सारी बातें अपने आप सीख जाओगे जब आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। सर सिलोजिज्म 150 से अच्छा है, वो मैंने ही करवा रखा बेटा, और 150 से बेस्ट मेथड है। और जो मेथड मैंने बताया था 150 वो कई मेथड का मिक्सचर था।
मेरे वाला 150 यूट्यूब पे मैंने मैराथन करवा रखी है। यूट्यूब पे लिखेंगे ना सिलोजिज्म, सबसे ऊपर मेरा आता है 150 मेथड मैराथन। यूट्यूब में सिलोजिज्म मैराथन लिखना, करीब 13-14 लाख व्यूज हो चुके हैं उसमें, सारे कमेंट्स पॉजिटिव हैं। तो वो मैंने 2-3 साल पहले, 4 साल पहले मैंने कराया था। तो 150 उसमें भी मैंने मिक्स किया था कुछ चीज़ों को, जैसे यहाँ मिक्स करके पढ़ा रहा हूँ कुछ चीज़ों को, वहां भी मिक्स करके किया था, क्योंकि मैं सिलोजिज्म को 4 तरीके से करना जानता हूं। 4 तरीके से मैं सिलोजिज्म को करवा सकता हूं। ठीक है मेरे भाई। सर DSSSB का बैच लिया हुआ है कैरेविल पे, तब मैंने 150 से ही कराया DSSSB के बैच में। कल की क्लास देख लेना बेटा, कल के केस जो है सम के केस में खर्चा चेक नहीं होता, 150 वाले भी हैं, ठीक है। कल की क्लास जरूर देख लेना, कल की क्लास जब देख लेंगे, चैप्टर वाइज असाइनमेंट मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे बेटा। अभी सिलोजिज्म का असाइनमेंट अपलोड हो जाएगा बेटा। अपनी अपनी मर्जी है, कोई कह रहा है 150 इजी है, कोई कह रहा है वेन डायग्राम इजी, आपको जैसे ठीक लगे। हम तो दोनों के उस्ताद हैं। मेरे पास इसके अलावा 2 तरीके और हैं, उनसे भी करा देंगे कराने के, बस पढ़ाने का तरीका आना चाहिए। जानते तो बहुत लोग हैं, लेकिन सवाल है कि उसको पढ़ाए कैसे, समझाए कैसे, समझाना मकसद है। नन वाला सही हो गया बेटा, लेकिन अगर इसमें मैं एक पेज और जोड़ दूं, एक पेज और, एक फोटोकॉपी ले ली मैंने एक और पेज की, तो 3 पेज हो गए। अब मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूं। लेकिन अगर इसमें मैं एक लाइन और जोड़ दूं बच्चे, और वो लाइन क्या है, वो लाइन क्या है, यहां पे मैंने पांचवां स्टेटमेंट, मैंने पांचवी स्टेटमेंट और ले ली, और पांचवी स्टेटमेंट क्या थी, पांचवी स्टेटमेंट थी ऑल टी आर यू, सभी टी यू हैं, सभी टी यू हैं। अगर भाई साहब सारे के सारे टी यू हैं, सारे के सारे टी यू हैं, अब ध्यान से समझो भाई किस किस का क्रॉस रिलेशन है या नहीं, ये वाला पॉइंट भी समझना है। सारे के सारे टी यू है, मैंने एक स्टेटमेंट और जोड़ दी कि ऑल टी आर यू, ठीक है। फिर से बताता हूं, मैंने सारी की सारी स्टेटमेंट जोड़ दी ऑल टी आर यू, सारी की सारी स्टेटमेंट जोड़ दी मैंने ऑल टी आर यू, एक और जोड़ दिया। अब मैं कुछ कंफ्यूज कंक्लूजन पूछ रहा हूं। पहला कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन है none S R U, none U R S, तीसरा none R R U, none U R R, पांचवा none Q are you, None U R Q. अब बेटा एक बात बताओ, क्रॉस रिलेशन तो टी और एस का था, तो एस के अंदर आर था तो टी और आर का था, आर के अंदर क्यू था तो टी और क्यू का था, क्यू के अंदर पी था तो टी और पी का था। यू का तो ना एस के साथ क्रॉस रिलेशन है ना आर के साथ, क्योंकि यू तो टी के बाहर है। यू का, यू का न तो एस आर क्यू पी से क्रॉस रिलेशन है, क्रॉस रिलेशन है, क्योंकि यू टी के बाहर है, क्योंकि यू टी के बाहर है। अगर अंदर होता तो जब टी और एस का था तो एस और यू का भी हो जाता, लेकिन वो अंदर होना चाहिए था, ये तो बाहर है भाई साहब। तो जो कह रहे हैं सारे सही हैं, वो कह रहे हैं सारे गलत है बेटा, सारे सही है ही नहीं। जो कह रहे हैं कि सारे सही हैं तो वो आप यहां पे ध्यान मत दो, वो सब गलत हैं। ठीक है, चलिए बात समझ में आ गई मेरे बच्चे आपको। अनुराग कुमार बेटा फालतू के कमेंट यहां पे मत कर, एक तो मैं तेरे को यहां पे ब्लॉक कर रहा हूं, और दूसरी बात तेरे को पता तेरी आईडी मेरे पास है क्योंकि तूने मुझे फॉलो कर रखा है, तो तेरी आईडी मैं अभी सार्वजनिक कर दे रहा हूं। जो यहां पे तू कमेंट्स कर रहा है भद्दे भद्दे, तुम्हारे घर में माता बहनें नहीं है क्या बेटा? माँ बहन नहीं है तुम्हारे घर में? इस पे पुलिस में मुकदमा दर्ज हो सकता है तेरे को नहीं पता हो तो, और ना हो तेरे बस की तो बेटा मैं करके दिखा देता हूँ, तेरे बस की नहीं है तो हम करके दिखा देते हैं। ठीक है, तो या तो सुधर जा या फिर जो कांड होगा वो तगड़ा ही हो जाएगा फिर। ठीक है, अभी टेक्निकल वाला है नहीं ना, तो अभी तेरे को ठा के ब्लॉक मरवा देता। चाहे तेरी फर्जी आईडी है चाहे कुछ भी है बेटा, ये तो यूट्यूब पे जो कह रहा है ना सुधर जा, मैं तो जेल में चक्की पिसवा दूंगा। जिस नौकरी की तुम तैयारी कर रहे हो ना सब इंस्पेक्टर की, वो छोड़ के आए हुए हैं, तो छोड़ दी तो इसका मतलब ये नहीं है कि नहीं है, सारे दाव पेच जानते हैं, अभी भी लपेट देंगे तुम्हें।
तो तहजीब से रहिए, पढ़ने आए हैं ना कि यहाँ उल्टा सीधा बोलने। ठीक है, माफी मांग ले और चुपचाप निकल ले यहाँ से। पढ़ने वाले बच्चे उन्हें पढ़ने दो, ठीक है। चलिए अब हम यहां पे बात करते हैं, सीधी सीधी बात है। मैंने बताया कि टी और एस का क्रॉस रिलेशन था, टी और आर का था, टी और क्यू का था, टी और पी का था, तो यू और एस का नहीं है बेटा। यू का, यू का क्रॉस रिलेशन एस के साथ नहीं है क्योंकि यू टी के बाहर है, अंदर होता तो हो जाता और उसमें भी एक्सेप्शन थी, लेकिन यहां पे नहीं है, लेकिन यहां पे नहीं है। तो इसका मतलब क्या है मेरे भाई, इसका मतलब क्या है कि जब यू का एस के साथ नहीं है, आर के साथ नहीं है, क्यू के साथ नहीं है, तो यू का एस के साथ नहीं है, यू का एस के साथ नहीं है, यू का आर के साथ नहीं है, यू का आर के साथ नहीं है, यू का क्यू, तो सारे गलत हैं। आगे बेटा बात समझ में, सर्कल बाहर नहीं होना चाहिए तब क्रॉस रिलेशन नहीं बनेगा, सर्कल अंदर होना चाहिए। क्या यह बात आपको समझ में आ गई? तो सारे के सारे गलत हैं, यस या नो? अब सुधर गया, भाग गया अब यहां से। तो ये सारे के सारे गलत हैं, बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना, सारे के सारे गलत हैं या नहीं है? समझ में आ गया बेटा, समझ में आ गया। आप ये देखिए कि टी का क्रॉस रिलेशन एस के साथ है, एस के अंदर आर है तो टी का आर के साथ भी है, आर के अंदर क्यू है तो टी का क्यू के साथ भी है, क्यू के अंदर पी है तो टी का पी के साथ भी है। लेकिन यू आ गया बाहर, अब यू बाहर आ गया तो यू का क्रॉस रिलेशन एस के साथ नहीं होगा, आर के साथ नहीं होगा। अगर अंदर होता तो एक अलग बात थी, बाहर है तो नहीं होगा, सारे के सारे गलत है। क्या ये वाला पॉइंट समझ गए? समझ गए बेटा? एक बार नहीं अनेक बार बताएंगे, चीजों को समझाएंगे, बिल्कुल सेट करके छोड़ेंगे। तो आप सीख गए हैं कि नन को कैसे आंसर देना है। अब हम देखते हैं कि सम नॉट को, नन का उल्टा हमेशा सही होता है। बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए तो कंडीशन आगे आ जाएंगे कि सम लिखा हो, ये लिखा हो, वो लिखा हो, सब समझ जाओगे। थोड़ा सा सब्र रखिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। अभी तो क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगा और आइदर और की कंडीशन भी बताऊंगा कि आइदर और बनता है तो वो कैसे बनता है। बात समझ में आ गई बेटा? सारे के सारे कमेंट्स फेवरेबल हैं, पॉजिटिव हैं, यूट्यूब पे भी और एप्लीकेशन पे भी, कैरेविल पे एप्लीकेशन पे लाइव चल रहा है मेरा ये बैच। तो अब हम आगे चलते हैं, अब सम नॉट को कैसे आंसर करना है। अगला टाइप है बेटा सम नॉट, आखिरी है, बाकी सारे मिलते जुलते हैं। सम नॉट का मतलब कुछ नहीं, कुछ नहीं का उत्तर कैसे देना है, सम नॉट कुछ नहीं को कैसे आंसर करना है। सारे समझ में आगे बेटा, कैसे आंसर करना है। अब आ जाओ बेटा, सम नॉट का मतलब क्या होता है।
सम नोट का डायग्राम कैसे होता है? जैसे मैंने मान लीजिए एक स्टेटमेंट लिखा, मैंने लिखा some A are not B, some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है। इसका डायग्राम मैंने आपको बताया था, कुछ ए बी नहीं है कैसे बनेगा, ये ए हो गया और ये बी हो गया, तो ये ए हो गया और तो ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, बी के पूरे सर्कल के साथ संबंधित नहीं है। इसका मतलब है ए का कुछ हिस्सा, कुछ एरिया, सारा एरिया नहीं, कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल से, बी के पूरे सर्कल से संबंधित नहीं है, संबंधित नहीं है। ए का कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल से संबंधित नहीं है। अगर थोड़ा एरिया भी संबंध नहीं होगा तो पूरा भी नहीं होगा, वो मैं आगे बताऊंगा। यह है इसकी लैंग्वेज। ए का छोटा सा एरिया कहीं का भी हो, वो चाहे कहीं का भी हो, वो बी के पूरे सर्कल के साथ संबंधित नहीं है। ये सम नोट तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। अब इसका उत्तर कैसे देना है वो जरा समझिएगा। उत्तर देने का तरीका भी बेटा आपको आना चाहिए। कमेंट किया सर मेरी फीस सही जगह लगी। देखो बेटा, कैरियर पे हम थोड़ी सी फीस भले ही ज्यादा लेते हैं, पंद्रह सौ सोलह सौ रुपए ले लेते हैं हम एक बैच के, लेकिन उतने ही मन से और लगन से पढ़ाते हैं बेटा। ऐसा नहीं है कि एक बार फीस हमारे खाते में आ गई तो फटाफट से कोर्स खत्म करा दो। सिलोजिज्म में चाहे चार क्लास लग जाएं, पांच लग जाएं, छह लग जाएं, आठ लग जाएं, यहां कोई प्रोटोकॉल नहीं है कि इतनी क्लास में खत्म करना है, खत्म करा के ही समझाएंगे। तो मेन मकसद है समझाना। तो हमारे एफर्ट्स जो होते हैं बेटा यूट्यूब वालों, तो जो हमारे एफर्ट्स होते हैं, हमारा मेन एफर्ट्स है कि हम आपको मेहनत से समझाएं। बड़ी मेहनत लगती है बेटा। आपको क्या लगता है मैं पढ़ के नहीं आता? मैं भी पढ़ के आता हूं कि इस चीज को कैसे नए तरीके से पेश करूं, इस चीज को कैसे नए तरीके से समझाऊं हमारे बच्चों को कि उनके दिमाग में वो बात सेट हो जाए। तो एफर्ट्स देंगे बेटा, मेहनत देंगे। और पढ़ाने में आपको तीन सौ रुपए में भी REASONING पढ़ा रहे हैं, दो सौ रुपए में पढ़ा रहे हैं, पचास रुपए में भी पढ़ा रहे हैं बेटा, क्या ही पढ़ाएंगे वो, क्योंकि चूंकि हमारा प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा है तो प्लेटफॉर्म के अपने खर्चे भी होते हैं, उनको मैनेज भी करना होता है, तो उसी हिसाब से फीस है। लेकिन अगले महीने या आने वाले समय में हम उसे कंट्रोल करेंगे। हम चाहेंगे कि कुछ बेनिफिट्स, कुछ ऑफर आपको दें फेस्टिवल सीजन में। ठीक है मेरे बच्चे, तो मेहनत से आप पीछे मत हटिए, क्योंकि मेहनत हम भी आपके साथ कर रहे हैं। लेकिन भाई वो शिकायतें नहीं होनी चाहिए। अब कुछ शिकायत है कि सर मैं लेट जुड़ गया, दोबारा बता दो। बेटा इसलिए तो आपके पास वीडियो है, दोबारा देख लो, नेट चला जाएगा आपका बीच में। तो हर बच्चे के साथ कुछ ना कुछ समस्या होती है, वो थोड़ा सा क्या है कि आप बाद में वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो आपके पास है, यूट्यूब पे ही मैंने इसलिए इसको लाइव किया है। अब आप ये बात जानते हैं कि ए का कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल से संबंधित नहीं है, बी के पूरे सर्कल से, ए का कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल से संबंधित नहीं। अगर यह स्टेटमेंट है तो मैं कंक्लूजन में लिख रहा हूं, पहला some B are not A. बेटा सम नॉट में उल्टा फॉलो नहीं होता, some B are not A. आप कहेंगे सर बी का कुछ एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ, बेटा रिलेशन तो इनका है कि ए का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ संबंधित नहीं है, बी का थोड़ा सा एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ, ये नहीं चलेगा। तो बेटा सम नोट में उल्टा फॉलो नहीं होता। अगर स्टेटमेंट ये है, कंक्लूजन ये है, तो नहीं बनेगा, कुछ भी ए नहीं है। सम नोट में उल्टा फॉलो नहीं होता, नन वाले में उल्टा फॉलो होता। देखो सम और नन में उल्टा फॉलो होता है, उल्टा सही होता है, उल्टा सही, लेकिन ऑल में और सम नॉट में, ऑल में और सम नॉट में उल्टा गलत होता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। आइए इसको आंसर देखने का तरीका देख लेते हैं। कीर्ति पांडे बेटा कैसे करना है जरा देखिएगा। मैंने एक स्टेटमेंट लिया, हमने कुछ स्टेटमेंट लिए, स्टेटमेंट हमारे लिए होते हैं कथन। मैंने कुछ स्टेटमेंट लिया और कुछ स्टेटमेंट लेके मैंने पहला दिया आपको, और वो पहला दिया है यहां पे ऑल ए आर बी। दूसरा स्टेटमेंट मैंने लिया नन बी आर सी। तीसरा स्टेटमेंट मैंने लिया all C R D. Diagram बनाओ बेटा इसका, हिंदी तो लिखने की जरूरत नहीं है, अब तो बड़े हो गए हो। सर मैं आपसे 2021 में पढ़ा था, अभी भी कंटेंट याद है। तो 2021 में तो बेटा मैंने 150 से पढ़ाया था, आज मैं आपको वेन डायग्राम से पढ़ा रहा हूं। जब समय बदलता है तो मैं चीजों भी बदल लेता हूं। बच्चे कहेंगे इस मास्टर को तो एक ही तरीका आता है, तो मास्टर जी अपने तरीके थोड़े चेंज मार लेते हैं, तरीके कई आते हैं तो थोड़े थोड़े बदलाव हर बैचेस में कर देते हैं। और दोनों ही तरीके अपनी जगह बेस्ट हैं, अपनी जगह जो है वो सटीक हैं दोनों ही तरीके। ठीक है मेरे भाई, जिनको पीछे वाला समझ नहीं आया वो फिर समझेंगे। यूट्यूब पे बेटा कमेंट चल रहे हैं बेटा, ये रे सामने देख रहा हूं आप लोगों को मैं, अभी भी बच्चे हैं वहां 232 बच्चे लाइव। कंक्लूजन की हम बात करें, कंक्लूजन, जब हम कंक्लूजन की बात करेंगे, पहला कंक्लूजन है नन ए आर सी, दूसरा नन सी आर ए, ये तो आप बता ही देंगे नन सी आर ए। तीसरा सम ए आर नॉट सी, चौथा some C R not A, none वाला तो आप बता ही दोगे, और नन वाले में तो उल्टा भी फॉलो होता है। पांचवा नन बी आर डी, छठा नन डी आर बी, सातवां सम बी आर नॉट डी। अबे आओ बच्चे डायग्राम बना लें, इसका डायग्राम बना लें। All A R B none B R C, all A R B, all A R B none B R C, all C R D. आओ बेटा, ये है all A R B none B R C, B का सी के साथ क्रॉस रिलेशन नहीं है, और ऑल सी आर डी। तो ऐसा थोड़ी कि डी के साथ, डी तो बाहर है। आओ बेटा नन वाले आंसर दे दो पहले आप, नन वाले कौन कौन से सही हैं, कौन कौन से गलत हैं। सर 2021 में पढ़ के एक जगह जोटी वालों की छुट्टी कर दी थी। चलो बेटा शाबाश। अब मुझे ये बताइए, यहां पे नन वाले तो आप पहले बताओ, फिर सम नोट वाले मैं बताऊंगा। सम नोट वाले मैं बताऊं। डायग्राम सबको समझ में आ गया? All A R B, none B R C, B और सी का कोई संबंध नहीं है, ऑल सी आर डी, सारे के सारे सी डी है। तो बेटा सी का बी के साथ क्रॉस रिलेशन है, सी का ए के साथ, बी का डी के साथ नहीं है क्रॉस रिलेशन, ए का डी के साथ नहीं है क्रॉस रिलेशन। आओ बेटा समझते हैं, मजा आने वाला है। नन वालों पर हम देखते हैं, नन वालों में हमें देखना है क्या ए और सी में क्रॉस रिलेशन है। ए बेटा जब क्रॉस रिलेशन यहां पे बी और सी का है और बी के अंदर ए है, बी और सी का क्रॉस रिलेशन है, बी के अंदर ए है, तो बी ए और सी का भी क्रॉस रिलेशन होगा। अगर ए और सी का क्रॉस रिलेशन होगा, ये रहा उल्टा हमेशा सही होता है, ए और सी का क्रॉस रिलेशन होगा।
उसके बाद बी और डी का क्रॉस रिलेशन है। भाई साहब बी और सी का है, बी और डी का नहीं है, क्योंकि डी तो बाहर है, अगर अंदर होता तो हो जाता, ये तो बाहर बैठा है, डी बाहर बैठा है सी के, डी सी के बाहर बैठा है तो इसका क्रॉस रिलेशन नहीं होगा, ये गलत तो उसका उल्टा भी गलत हो जाएगा। बताओ यहां तक की चीजें सबको समझ में आ गई बेटा, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? नन वाला मैंने आपको बड़े प्यार से बता दिया, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब हम यहां बात करेंगे सम नॉट की। सम नॉट का मतलब अपने आप में कुछ नहीं होता है। सम नॉट का मतलब अपने आप में क्या होता है? कुछ नहीं। सम नॉट का मतलब यह होता है कि ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, क्या ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ, अरे तो पूरा एरिया ही क्रॉस रिलेशन में है। देखो बेटा, जब ए और ए और सी का पूरा एरिया, पूरा एरिया क्रॉस रिलेशन में है, ए और सी का पूरा एरिया क्रॉस रिलेशन में है, में है, तो ए और सी का थोड़ा एरिया भी क्रॉस रिलेशन में होगा। भाई जब पूरा एरिया क्रॉस रिलेशन में है तो ए और सी का पूरा एरिया, थोड़ा एरिया, ए और सी का थोड़ा एरिया भी क्रॉस रिलेशन में होगा। बोलिए हाँ या ना? क्रॉस रिलेशन में होगा। बोलिए हाँ या ना? तो ए और सी का थोड़ा एरिया भी क्रॉस रिलेशन में होगा। भाई पूरा का पूरा ए सी के साथ या पूरा का पूरा सी ए के साथ क्रॉस रिलेशन में है तो ए का थोड़ा सा एरिया भी सी के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा और सी का थोड़ा सा एरिया भी ए के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा। बात समझ में आ गई बेटा? इसका मतलब ये दोनों सही है। अब आप कहोगे सर यहां उल्टा सही हो गया। उल्टा इस वजह से सही नहीं हुआ, उल्टा इस वजह से, यहां उल्टा गलत है, उल्टा इस वजह से सही हुआ है कि पूरा का पूरा ए और पूरा का पूरा सी क्रॉस रिलेशन में है। तो जब ये पूरे सर्कल ही आपस में क्रॉस रिलेशन में है तो इनका थोड़ा सा एरिया इसका पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा। देखो ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा और सी का थोड़ा सा एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा। तो यहां पे ए और सी और सी और ए का यहां पे बनेगा। लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, हमें बताना है कि क्या बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है।
डी का थोड़ा सा, ध्यान से देखना बेटा, यह है सबसे मेन समझना, यह है सबसे मेन समझना। नंबर सात और नंबर आठ, यहां तक तो सबको क्लियर हो गया, इसका मैंने रूल भी लिखवा दिया। थोड़ा सा जो आपको एफर्ट्स लगाने हैं वो नंबर सात और नंबर आठ को एफर्ट्स में लगाने हैं। तो अगर नंबर सात और आठ समझ गए तो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ जाओगे आप। आओ सात और आठ को समझते हैं मेरे बच्चों। हमें बताना है क्या बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। ध्यान से सुनिएगा, बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल नहीं, डी के थोड़े से सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। बी का थोड़ा सा एरिया डी के थोड़े से सर्कल के साथ तो क्रॉस रिलेशन में है, पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं है। बी का थोड़ा सा एरिया, चाहे ये ये ये, डी के पूरे सर्कल के साथ नहीं, डी के थोड़े से एरिया के साथ में जो सी है, क्योंकि डी के अंदर सी है। तो भाई साहब ये तो हो सकता है कि बी का थोड़ा सा एरिया डी के थोड़े से एरिया, लेकिन थोड़े एरिया में चेक नहीं करना, हमें तो पूरे में चेक करना है। क्या है मतलब, ए का कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में होना चाहिए मेरे भाई। तो हमें बताना था क्या बी का थोड़ा सा एरिया, वो कोई भी हो, बी का थोड़ा सा एरिया ये ये या ये, डी के पूरे सर्कल, भाई बी और डी का तो पूरे सर्कल का क्रॉस रिलेशन है ही नहीं, बी का सी के साथ पूरे सर्कल में क्रॉस रिलेशन है, बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं हो सकता, बी का थोड़ा सा एरिया डी के थोड़े से एरिया में क्रॉस रिलेशन में हो सकता, लेकिन थोड़े थोड़े में नहीं बताना हमने, थोड़ा थोड़ा नहीं बताना, हमें बताना है थोड़ा पूरे के साथ क्रॉस रिलेशन में हो, थोड़ा थोड़े के साथ क्रॉस रिलेशन में हो यह नहीं बताना, थोड़ा पूरे के साथ क्रॉस रिलेशन में हो यह हमें बताना है। बोलिए हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, यस या नो में जवाब दीजिए बेटा, ऐसा है या नहीं है जल्दी बताइएगा। यस या नो में जवाब दो, ऐसा है या नहीं है जल्दी बताइएगा। क्लियर हो गया? अब यह सही है, यह सही कैसे है? क्या डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है? ये देखो बेटा, डी का थोड़ा सा एरिया, ये रहा डी का थोड़ा सा एरिया, ये रहा डी का थोड़ा सा एरिया, आपको दिख नहीं रहा, मैं कलर चेंज करता हूं। ये रहा डी का थोड़ा सा एरिया, ये डी का थोड़ा एरिया है, चाहे और छोटा ले लो, चाहे और छोटा ले लो। ये जो है ये डी का छोटा सा एरिया, यानी सी का मान लो कि डी का ही तो एरिया, सी किसका एरिया है, सी किसका एरिया है, डी का।
तो ये जो है डी का, हमें बताना था डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। ये है डी का थोड़ा सा एरिया, इसको मान लो चाहे इसको मान लो, ये थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। ये जो डी का थोड़ा सा एरिया यानी सी ले लिया, ये बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, इसीलिए सही है। तो हमें चेक करना था डी का कुछ एरिया, हमें चेक करना था डी का कुछ एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, तो वो है, इसलिए सही है। आ गया बेटा सब नोट समझ में, बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। आ गया बेटा समझ में, आ गया समझ में? दोनों चीजों में फर्क है। पहला मैंने क्या बताया, बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ, बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ नहीं है, थोड़े सर्कल के साथ हो सकता है कि बी का थोड़ा सा एरिया डी के थोड़े, लेकिन थोड़े की जांच नहीं करनी, पहले वाले का थोड़ा और दूसरे वाले का पूरा, इसलिए हमारा ये क्यों गलत था बेटा, ये क्यों सही था बेटा, ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ, ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस, ए का थोड़ा क्या, ए का तो पूरा ही क्रॉस रिलेशन में है, तो पूरा होगा तो थोड़ा भी होगा, अरे ए का तो पूरा एरिया क्रॉस रिलेशन में थोड़ा होगा तो पूरा भी होगा। तो बेटा यहां बी का थोड़ा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं था, बी का थोड़ा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं था, थोड़े से में था तो वो गलत हो गया। लेकिन डी का थोड़ा सा एरिया, ये है डी और डी का थोड़ा सा एरिया ये ले लिया हमने, ये ले लिया, ये ये कहीं भी ले लो, डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, इसलिए नंबर आठ सही। आ जाओ बच्चों, लेकिन अभी मैं और पूछूंगा, मेरा तो अभी फर्ज है पूछने का, तो और पूछते हैं। तो एक और सवाल मैंने आपको दिया नंबर नौ, यहां लिख रहा हूं बेटा, जगह नहीं है, नंबर नौ कंक्लूजन, नंबर नौ कंक्लूजन यहां लिख रहा हूं। अब देखते हैं कितने समझ गए। नौवां कंक्लूजन यहां लिख रहा हूं बेटा, मजा आने वाला है। नौवां कंक्लूजन मैंने लिखा some D are not A, बताओ ये सही है या गलत है। डी का थोड़ा सा एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ, some D are not A, ये सही होगा या गलत होगा? डी का थोड़ा सा एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, क्योंकि ए तो बी के अंदर है। और दसवां मैंने दिया some A are not D, इसमें एक सही है, वो बताओ कौन सा है? Some A are not D, मैंने दो कंक्लूजन और लिख दिए ऊपर, छोटे छोटे लिखे हैं बेटा। Some A are not D, इसको बल्कि मैं यहां लिख देता हूं some D are not A, और दसवां मैंने लिखा some A are not D. देखते हैं कौन बताएगा, इसमें से एक सही है एक गलत है। देखो बेटा, जब यहां पे डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, तो डी का ए के साथ भी क्रॉस रिलेशन में होगा, क्योंकि बी के अंदर ए बैठा है, क्योंकि बी के अंदर ए बैठा है। अब जो आंसर देंगे मैं समझ जाऊंगा वो सिकंदर है, सीख गए चीजों को, फिर क्वेश्चन खटाखट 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 सॉल्व कराएंगे बेटा, मजा आएगा। फिर चार स्टेटमेंट आ जाए ससुरी, पांच स्टेटमेंट आ जाए, एग्जामिनर को चैलेंज कर देना कि आने तो जैसा मर्जी सवाल आए सॉल्व कर देंगे। आओ बेटा, हमें यहां यह देखना है कि डी का थोड़ा सा एरिया ए के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन, डी का थोड़ा सा एरिया सी है, और ये अगर सी बी के साथ क्रॉस रिलेशन में है तो बी के अंदर ए है। भाई सी का बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन है तो बी के अंदर ए बैठा हुआ है तो ए के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में होगा, तो नौमा सही है। दसवां क्यों गलत है सुनो, ए का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल, भाई साहब ए का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं है, वो सी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। ए का सी का क्रॉस रिलेशन पूरे सर्कल का बन रहा है, वो हम पहले भी बता चुके हैं। ए का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं है, वो सी के पूरे सर्कल में है, तभी तो ये बता चुके हैं। ये रहे बेटा, अब आ गया बेटा समझ में। अब इसमें भी एक जबरदस्त पॉइंट समझा दूंगा, कहोगे गुरुजी मजा ला देते हो। जैसे यहां एक जबरदस्त पॉइंट बताया था ना, जबरदस्त पॉइंट क्या बताया था मैंने आपको पीछे? जबरदस्त पॉइंट ये बताया था कि ऑल वाला अगर सही हो जाए तो सम वाले वैसे ही सही होंगे। ऐसा एक पॉइंट यहां भी बता दूंगा, बेड़ा पार हो जाएगा। लेकिन बेटा अगर ये पॉइंट ना भी याद रहे तो केवल डायग्राम को देखकर आंसर कर सकते हैं। अगर ये पॉइंट ना भी आपको याद रहे तो डायग्राम को देख के आप आंसर कर सकते हैं। कौन फोन मार रहा है अभी? बात समझ में आ गई बेटा? एकदम ओके, एकदम ओके बेटा। फोनिया पे फोनिया चल रहा है, काहे बे? एकदम ओके रिपोर्ट है बेटा, हमारे सभी बच्चों को समझ में आ गई ये चीजें। कुछ और कराएंगे बेटा?
चलिए अब एक और सवाल है और जिससे आपकी आंखें खुल जाएंगी। जैसे मैंने लिया नन ए आर बी, दूसरा all C R B, all C R B, तीसरा नन सी आर डी। हिंदी लिखनी पड़ेगी क्या? लिख देता हूं चलो बेटा, नहीं तो लाना दे दोगे। नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन, कोई ए बी नहीं है, सभी सी बी हैं, कोई सी डी नहीं है। फटाफट से मुझे उत्तर बता दो। कंक्लूजन है, पहला कंक्लूजन है बेटा नन ए आर सी, दूसरा है नन सी आर ए, तीसरा है some A are not C और चौथा है सम, पांचवा है नन बी आर डी, छठा है नन डी आर बी। ठीक है मेरे बच्चे, सातवां है, सातवां है सम बी आर नॉट डी, आठवां है सम डी आर नॉट बी, नवा है नन ए आर डी, दसवां है नन डी आर ए। फटाफट से डायग्राम बनाते हैं नन ए आर बी।
None A R B, A और बी का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, ये ए हो गया है और ये बी हो गया, कोई रिलेशन नहीं है। All C R B, all C R B बेचारा वो अंदर बैठेगा, all C R B. None C R D, अंदर वाले सी का इस डी के साथ क्रॉस रिलेशन नहीं है, अंदर वाले बी और डी का नहीं है बेटा, ये सी और डी का है, तो सी और डी का क्रॉस रिलेशन नहीं है, बी और डी का, सी और डी का क्रॉस रिलेशन है, बी और डी का क्रॉस रिलेशन नहीं है। ये देखो यहां सी और डी का है, ये बात भी आपको समझानी थी, ये बात भी आपको समझानी थी मेरे बच्चे। नन ए आर बी, ये ए और बी को मैंने अलग अलग कर दिया, थोड़ा सा बड़ा बनाता हूं। नन ए आर बी, ये मैंने ए लिखा और ये मैंने बी लिखा, ये मैंने ए लिया है और ये मैंने बी लिया है। हमने कहा नन ए आर बी कोई ए बी नहीं है, ठीक है बेटा। ऑल सी आर बी, और फिर मैंने लिया ये all C R B. None C R D, इसको यहां लिख लो, बगल में लिखने की जरूरत नहीं है, जगह नहीं है तो। नन सी आर डी, तो सी और डी का क्रॉस रिलेशन नहीं है बेटा यहां पे, ठीक है। बी, अब ये नहीं कि सी और डी का क्रॉस रिलेशन है तो बी और डी का, सी और डी का क्रॉस रिलेशन है तो बी और डी का, बी और डी का नहीं है भाई साहब, बी और डी का नहीं है। आओ देखते हैं बेटा, आपको यह बताना है कि क्या ए पूरा का पूरा ए पूरे के पूरे सी के साथ क्रॉस रिलेशन में है। पूरा का पूरा ए जब बी के साथ क्रॉस रिलेशन में है और बी के अंदर सी है, पूरा का पूरा ए जब बी के साथ क्रॉस रिलेशन में है और बी के अंदर सी है, तो ये आपस में क्रॉस रिलेशन में होंगे। अब एक गोल्डन रूल बता दूं बेटा, गोल्डन रूल। वो गोल्डन रूल ये है कि अगर नन सही हो जाता है उसी वैल्यू पे, जैसे ए और सी वैल्यू है, सी और ए वैल्यू है, अगर नन सही हो जाएगा तो उसी वैल्यू पे सम नॉट भी सही होगा। अगर नन सही होगा उसी वर्ड्स पे, जैसे यहां पे मान लो टेबल चेयर होता, none table are chair, none chair are table, तो some table are not chair, some chair are not table, क्योंकि अगर नन सही हो गया तो उसी वैल्यू पे सम नॉट भी सही होगा। लेकिन मैं इस चक्कर में नहीं पड़ता, क्या पता ये पॉइंट आपको याद रहे या ना रहे, ये तो शॉर्टकट है और शॉर्टकट हमेशा आदमी भूल जाता है। लेकिन मैं बिना शॉर्टकट के कराऊंगा तो मुझे क्या बताना है, ए का थोड़ा सा एरिया या पूरा भी हो, ए का थोड़ा सा एरिया सी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है।
ए का थोड़ा सा एरिया चाहे पूरा हो, क्या वो सी के साथ क्रॉस रिलेशन में है? क्योंकि ए का और बी का क्रॉस रिलेशन है तो बी के अंदर सी है, तो ए और सी का भी क्रॉस रिलेशन होगा। तो जब पूरे सर्कल का क्रॉस रिलेशन है ए और सी का, तो पूरे सर्कल का क्रॉस रिलेशन, तभी तो यह सही है। ए और सी का पूरे सर्कल का क्रॉस रिलेशन है, पूरे सर्कल का क्रॉस रिलेशन है, तो भाई साहब थोड़े सर्कल का भी क्रॉस रिलेशन होगा, चेक करने की जरूरत नहीं है, चेक करने की जरूरत नहीं है। ये बार बार मैं आपको एक गोल्डन रूल बता रहा हूं। आया बेटा समझ में? मजा आ गया चीजों में? कोई दिक्कत परेशानी है किसी को? अच्छे से समझ आ रहा है? एकदम बढ़िया। अब बी और डी, बी का पूरा सर्कल डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है ना बेटा ना। सी का पूरा और डी का पूरा क्रॉस रिलेशन में है, बी का पूरा डी का नहीं, क्योंकि बी अगर अंदर होता तो हो जाता, अगर बी बेचारा अंदर होता तो हो जाता, बी तो बाहर है, तो बी और डी का क्रॉस रिलेशन नहीं है। और अगर बी और डी का क्रॉस रिलेशन नहीं है तो ये गलत होगा, ये इसका मतलब ये गलत नहीं होंगे, इसमें से एक सही हो सकता है, एक सही हो सकता है। नन वाले सही हैं तो सम नोट वाले सही होंगे, इसका मतलब ये नहीं है कि नन वाले गलत है तो सम नोट वाले भी गलत होंगे, ना बेटा, उसमें सही हो सकता है। लेकिन ये हंड्रेड परसेंट फैक्ट है, हंड्रेड परसेंट सच्चाई है। अगर नन जिस वैल्यू पे सेटिस्फाई कर गया, ए और सी, सी और ए, तो सम नॉट उसी वैल्यू पे सेटिस्फाई करेगा। क्यों? क्या रीजन है? मैं कहूं कोई पेन मार्कर नहीं है तो कुछ पेन भी मार्कर नहीं होंगे। कोई स्टूडेंट शैतान नहीं है तो कुछ स्टूडेंट भी शैतान नहीं होंगे। कोई स्टूडेंट चालाक नहीं है तो कुछ स्टूडेंट भी चालाक नहीं होंगे। वो उस बेस पे था। खैर, हमें तो अपना नॉर्मल तरीका यहां पे आपको बताना है मेरे बच्चे, जरा प्रेम से बात सुनिएगा। आपको यह बताना है क्या बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है? बी का थोड़ा सा एरिया बताओ बेटा, सात और आठ में से कौन सा सही है अभी पता लग जाएगा। सात और आठ में से एक सही है, कितना समझ है अभी पता लग जाएगा। सात और आठ में एक सही है, वो कौन सा है मुझे बता दो, अभी की अभी पता लग जाएगा। आपको बताना है क्या बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है? बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, तो ये रहा बेटा बी का थोड़ा सा एरिया, ये रहा बी का थोड़ा सा एरिया, चाहे वो एरिया कहीं का भी हो, वो डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। बी का थोड़ा सा एरिया डी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है का मतलब ये सही है।
लेकिन क्या डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में? नहीं जी, डी का थोड़ा सा एरिया बी के थोड़े सर्कल के साथ है, पूरे सर्कल के साथ नहीं। देखो डी का थोड़ा सा एरिया बी के सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में नहीं है, वो सी के साथ है, ये उसका थोड़ा सा एरिया, तो थोड़ा सा डी थोड़ा सा बी क्रॉस रिलेशन में। लेकिन हमें क्या चाहिए कि डी का थोड़ा सा एरिया बी के पूरे सर्कल के साथ, वो गलत है। नौ और दस और बता दो अब, बहुत सही बताया बेटा, वेरी गुड, बहुत अच्छे से समझ गए आप। एकदम नया चैप्टर था, ऐसा चैप्टर था तो जीवन में ही नहीं पढ़ा था, ये कभी देखा ही नहीं था कि ऐसे भी सवाल होते हैं। और आप जो कर रहे हैं बेटा, मेरा, मेरा हौसला बढ़ जाता है। मुझे लगता है कि चलो जो मैंने तैयारी की थी कि मुझे ऐसे ऐसे पढ़ाना है, वो अब सक्सेसफुल हो गया और हमारे बच्चे समझ रहे हैं। नंबर नौ और नंबर दस, क्या ए का पूरा सर्कल और डी का पूरा सर्कल क्रॉस रिलेशन में है? ए और डी बेटा कोई रिलेशन ही नहीं है इनके बीच में। आप कहोगे सर सर्कल तो अलग अलग है, सर्कल अलग अलग नहीं देखना, उनके बीच में कांटा लगा होना चाहिए। उनके बीच में ऐसे कांटा लगा होता तो सही था, उनके बीच में कोई कांटा नहीं लगा हुआ तो मेरे बच्चे ये गलत है और ये भी गलत है। उम्मीद करता हूं कि चीजें बहुत प्यार से, बहुत अच्छे से समझ आई होंगी, रिलेट हुई होंगी, मजा आया होगा बेटा, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं जो हम बड़े प्रेम से समझ जाते हैं। धीरे धीरे समझते हैं ना बेटा, आराम से, कोई टेंशन नहीं रखनी दिन में, कोई दिमाग में ऐसी टेंशन नहीं रखनी है, बड़े आराम से पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और चीजों को सॉर्ट आउट करेंगे। सारे ठीक है बेटा? अगला बताओ, ऐसे सवाल आ जाएंगे बेटा। फिर आइदर और का केस कल करा दूंगा और कल पॉसिबिलिटी भी शुरू करा दूंगा, क्योंकि आजकल एमटीएस और CGL में सम नोट तो अपोजिट उल्टा है, सम नोट का उल्टा कभी फॉलो नहीं होता। सम नोट का उल्टा केवल तभी फॉलो होता है जब नन सही पाया जाए, उसी वैल्यू पे नन सही पाया जाए तो सम नोट के उल्टे सीधे सही होंगे। ठीक है मेरे भाई, अब हम यहां पे सवाल करेंगे, समय होने वाला, फटाफट से आंसर करेंगे। Some notes are coin are coil are tin are silver, no gold silver, some gold is not notes. देखते कौन बताएगा। डायग्राम बनाओ बेटा, ये है अच्छे लेवल का सवाल जो आपके एग्जाम में आना है आपके लिए। बेटा मैं डायग्राम बना देता हूं। Some notes are coin, all coins are tin, some notes are coins, all coins are tins, all coins are tins, all tins are silver, all tins are silver, all tins are silver, no silver is gold. अब सिल्वर और गोल्ड का क्रॉस रिलेशन दे दिया, सारा का सारा सिल्वर और गोल्ड रिलेशन है तो थोड़ा थोड़ा भी होगा, सम नोट वाले भी होंगे। गोल्ड का सिल्वर के साथ क्रॉस रिलेशन है तो गोल्ड का टीन के साथ भी होगा, गोल्ड का क्वाइन के साथ भी होगा, गोल्ड का नोट्स के साथ भी होगा। सारा का सारा होगा और थोड़ा भी होगा, सारा का सारा होगा और थोड़ा भी होगा। हाँ जी, हो गया बच्चे? चलिए बेटा, some gold is not notes, some gold is not knots. आप ये बात देखिए बेटा, some gold is not knots. क्या गोल्ड का थोड़ा सा area, some gold is not knots की यहां पे बात की गई है, तो आपको यहां बताना है कि गोल्ड का थोड़ा सा एरिया नॉट्स के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, गोल्ड का थोड़ा सा एरिया, क्योंकि हमें तो यहां पे बता दिया कि some no silver is gold, gold और सिल्वर, ये सिल्वर है, तो यहां पे गोल्ड का थोड़ा सा एरिया नॉट्स के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, वो तो सिल्वर के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है। बताओ बच्चे, शाबाश। और ऑप्शन आपको यहां दिए गए हैं, यहां पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, तो ऑप्शन के हिसाब से आप यहां पे चूज करेंगे। देखो बेटा, सीधी सीधी बात है, गोल्ड का सिल्वर के साथ क्रॉस रिलेशन है, तो गोल्ड का टीन के साथ क्रॉस रिलेशन, क्योंकि ये चीजें इसके अंदर हैं। तो अगर मैंने यहां पे कंक्लूजन लिखा none tins are gold, none gold are tins, some tins are not gold. Comment section का टाइम भाग गया बेटा। Some gold are not tin, some gold are not tin. तो ये चीजें तो आपको समझ में आ गई हैं, तो मुझे बताइएगा। कमेंट सेक्शन बंद हो गया बेटा। तो ये बात हम सभी जानते हैं कि टीन का देखो सर्कल, सिल्वर का पूरा सर्कल गोल्ड के साथ क्रॉस रिलेशन में है, सिल्वर का पूरा सर्कल गोल्ड के, गोल्ड का और सिल्वर का, तो गोल्ड के अंदर टिन भी है, तो ये सही होगा, ये सही होगा। अगर नन टिन और गोल्ड में सही पाए गए तो ये भी सही होगा और ये भी सही होगा। गोल्ड और टिन में सम नोट जो है वो यहाँ पे फॉलो करेगा। अगर ये दे रखा होता तो हम यहाँ पे इसे सही बता सकते थे, अगर ये दे रखा होता तो हम यहाँ पे इसे सही बता सकते थे।
जल्दी बताओ बेटा, चारों चारों सही है, समझ में आ गया? अरे यार डायग्राम गलत है, सम नोट्स आर कॉइन बनाना था, तभी मैं कहूं पेचा कैसे फंस रहा है मेरा। सम नोट्स आर कॉइन्स बनाना था, अरे यार कमेंट सेक्शन बंद गया, तभी तो मैं कहूं गलती कहां हो रही है। Some notes are coins, some notes are coins, diagram ही गलत बना दिया है, बताया नहीं बेटा किसी ने क्योंकि कमेंट सेक्शन है। ये था some notes are coins, some notes are coins, all coins are tin, ये था notes, some notes are coins, all coins are tin, all tins are silver, all tins are silver. अब, अब बात बनेगी, नो सिल्वर इज गोल्ड। तभी तो मैं कहूं यार आंसर गलत कैसे आ रहा है, क्योंकि मैं तो एक ही चीज को दो तीन तरीके से चेक कर लेता हूं, वेन डायग्राम से भी, 150 से भी, लॉजिकल डिडक्शन के रूल से भी। ये बना बेटा, some notes are coins, all coins are tins, all tins are silver, no silver is gold. अब हम इसमें करेंगे, आपको सॉल्व कल कराएंगे इसी सवाल से, याद रखिए क्योंकि समय हो गया, मेरी अगली क्लास है यहीं से। वैसे मैं आपको बता दूं कौन सा सही है, some silver are notes, some silver are notes ये सही है बेटा एकदम, सम सिल्वर आर नोट्स ये सही है, some notes are gold, some notes are not gold. तो नोट्स का कुछ एरिया, ये रहा कुछ एरिया गोल्ड के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, ये सही है। Some gold are not, gold का थोड़ा सा एरिया not के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, ये गलत है। ये देखो नोट्स का थोड़ा सा एरिया गोल्ड के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में, ये रहा नोट्स का थोड़ा सा एरिया, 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 ये गोल्ड के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन है क्योंकि गोल्ड और सिल्वर का, गोल्ड और टीन का, गोल्ड और कॉइन का क्रॉस रिलेशन है, तो इस वजह से बेटा ये सही है। लेकिन गोल्ड का थोड़ा सा एरिया नोट्स के पूरे सर्कल के साथ क्रॉस रिलेशन में है, गोल्ड का थोड़ा सा एरिया नोट्स के पूरे सर्कल के साथ नहीं है बेटा, पूरे सर्कल के साथ थोड़ा और थोड़ा है, आधा और आधा हो सकता है, तो ये गलत है। तो इसका आंसर होगा सेकंड और थर्ड। तो कल इसको मैं दोबारा भी करा दूंगा जब कमेंट चल जाएंगे। चलिए बेटा, आभार, शुक्रिया, thank you, God bless you, जय हिंद, जय भारत।